कहते हैं अच्छे कर्मों की बदौलत ही इंसान को स्वर्ग मिलता है लेकिन अगर हम आप से कहें कि धर्ती पर एक ऐसा रास्ता है जो सीधे स्वर्ग जाता है तो आप यकीन नहीं करेंगे दरसल चीन के तियान मेन परवत पर एक ऐसी गुफा है जिससे स्वर्ग का दर्वाजा कहा जाता है यहीं नहीं यहां जाने के लिए आपको महज 999 सीधियां ही चड़नी होंगी तो चलिए जानते हैं स्वर्ग की सीधियां कहां से होकर गुजरती हैं स्वर्ग की सीधियां के बारे में आपने सुना होगा लेकिन वो कहां है यह शायद कोई नहीं जानता इसी के चलते आज हम आपको ऐसी सीधियों के बारे में बताएंगे जो सीधे स्वर्ग जाती हैं महज 999 सीधियों को पार कर आप स्वर्ग में कदम रख सकते हैं 5000 फीट पर है स्वर्ग का दर्वाजा स्वर्ग की ओर जाने वाला ये रास्ता कहीं और नहीं बलकी चीन के 93 में माउंटीन पर है 1518 मीटर उचे यानी लगभग 5000 फीट के इस पहाड पर दुनिया की सबसे उची गुफा है जिसे स्वर्ग का दर्वाजा कहा जाता है इतिनी उचाई पर होने की वजह से यहां आपको सफेद बादल भी नजर आएंगे जिन्हें देख कर यही लगता है कि यही स्वर्ग का रास्ता है कुछ लोग इसे अगेट ओफ हेवेंस भी कहते हैं इतिहास बताया जाता है कि 253 इसवी में पहार का कुछ हिस्सा तूट गया था जिससे इस गुफा का पता चला इसकी लंबाई की बाद करें तो 196 फीट लंबी, 431 फीट उची और 187 फीट चौड़ी है इस गुफा की शुरुवात 20 फी शताबदी में तियान में परवत के पास एक वाटर फॉल से हुई थी जो सिर्फ 15 मिनिट के लिए दिखाई दिता था इसके बाद वो कहां गायब हो जाता कोई नहीं जानता हाला कि अब इस वाटर फॉल का कोई नामन शान तक नहीं है यहां एक बौध मच भी है जहां लोग शान्ती और ध्यान के लिए आते हैं तियान में परवत से जुड़ी कुछ और जानकारी तियान में परवत के बारे में ये भी कहा जाता है कि यहां खजाने के असी मंधार है कुछ लोगों ने इस खजाने को ढूनने की काफी कोशिश भी की लेकिन कोई सफलता नहीं मिली इस पहाड पर एक पुल भी बना है जो दुनिया का सबसे उचा पुल माना जाता है खत्रों से खेलने का शौक रखने वालों के बीच ये जगह काफी पॉपुलर है स्काइवाक अगर आप आस्मान को छूना चाते हैं तो इससे बढ़िया जगे कोई हो ही नहीं सकती दरसल यहां एक ऐसा रास्ता है जो ट्रांस्पेरेंट शीशे से बना है धाई इंच मोटाई वाले इस काँच के रास्ते की चोड़ाई तीन फीट है शीशे का ये पॉल 1430 मीटर की उचाई पर बना है इस खतरनाक ब्रिज को स्काइवाक भी कहते हैं कमजोर दिल वालों को यहां जाने की इजासत नहीं है क्योंकि शीशे का ये पुल बेहद ही खतरनाक है इस पुल पर चलना हर किसी के बस की बात नहीं यहां आकर बड़े से बड़े खिलाडियों के पसीने चूटने लगते हैं ये रास्ता ना सिर्फ रोमांच से भरा है बलकि अपने अंदर के डर को भगाने के लिए अच्छी जगह भी है शीशे का ये रास्ता लगभग साथ मीटर लंबा है स्काइवॉक की मदद से यहां की खुबसूरती को करीब से नहारने का मौका मिलता है जहां आप गहरी खाईयां, विशाल परवत, नदियां, जीले, इत्यादी देख सकते हैं इन सब के अलावा तियानमेन माउंटेन के फेमस होने की एक और वज़े है दरसल यहां की घुमावदार सडक पर हर साल कार रेसिंग का कॉम्पिटीशन होता है इस रास्ते का हर मोड काफी खदरनाक है यही वज़े है, यहां हर कोई गाड़ी नहीं चला पाता जरा सी चूक आपकी जान ले सकती है स्टेडी मेडी सडक पर का चलाना मौत को गले लगाने से कम नहीं कैसे पहुँचे? स्वर्ग के इस दुआर तक जाने के लिए दो रास्ते है पहला गुमावदार सडके और दूसरा केबलवे केबलवे को रोपवे रास्ता भी कहते हैं केबलवे की मदद से ना सिर्फ जल्दी बलकि आराम से यहां पहुँचा जा सकता है ये दुनिया का सबसे लंबा रास्ता भी माना जाता है जिसकी लंबाई 24,469 फीट है इसी वज़े से रोपवे का नाम Guinness Book of World Record में भी दर्ज है ये रास्ता काफी रोमांच से भरा है जहां आपको अलगी तरह का एहसास होगा इस रास्ते को पार करने के बाद जो रास्ता आता है वो सीधा स्वर्ग जाता है महज 999 सीधियों को पार कर आप स्वर्ग में जाने वाली गुफा में पहुँच सकते हैं इसी गुफा का रास्ता सीधे स्वर्ग में निकलता है यहां के लोगों का कहना है कि 999 स्टेप एक सुप्रीम नंबर है जो समराट का प्रतीक है वर्तमान में ये जगे एक फेवरेट टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन गई है जहां देश-विदेश से लोग सुवर्ग के तर्शन करने आते हैं आज के लिए बस इतना ही वेडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब भी करें जहन दोस्तों